नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कोई अच्छी Job तलाश रहे हैं या आप चाहते हैं कि आपको कोई अच्छी Job मिले तो उसके लिए देखिए सबसे ज़रूरी होता है आपका Resume यानी कि बायोडाटा। अगर आपका बायोडाटा बहुत ही अच्छी तरीके से बना हुआ है तो आपका एक अलग ही इम्पैक्ट पड़ता है और आपकी पर्सनैलिटी का एक अलग ही निखार आता है। सामने जो भी आपको जो भी Resume देखेगा तो उसका भी एक अलग ही इम्पैक्ट पड़ता है आपके ऊपर और वो Job मिलने में आपको बहुत ही मदद करता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से एक इफेक्टिव और एक इंटरेस्टिंग अपना Resume, अपना बायोडाटा बना सकते हैं ताकि आप सामने वाले को इम्प्रेस कर सकें। देखिए दोस्तों, ये एक एप्लीकेशन है, ये आपको Play Store से डाउनलोड कर लेनी है, ठीक है दोस्तों। और इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से इसको डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही काम की और यूज़फुल ऐप है, प्लीज़ इसको यूज़ ज़रूर कीजिएगा। चाहे तो आप इसकी रेटिंग भी पढ़ सकते हैं। देखिए जब ये ऐप आप ओपन कर लेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा क्रिएट Resume, ठीक है। इन इसका काम क्या होता है, जो भी मार्केट में लेटेस्ट जो इसका परफॉर्मा आता है, यानी कहें जो लेटेस्ट जो इसका एक ढांचा होता है Resume बनाने का, वो लेटेस्ट तरीके से यहाँ पर आपको बताया जाता है कि किस तरह से आपका Resume यहाँ बन सकता है। और आपको करना कुछ नहीं, यहाँ पर आपको अपनी सारी डिटेल भरनी है बस। देखिए जैसे आप यहाँ पर पहले नंबर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन है या एकेडमिक या वर्क एक्सपीरियंस, प्रोजेक्ट डिटेल, जो भी आपने किया हुआ है वह यहाँ पर आप ठीक ठीक से भर लीजिए। जैसे कि मैं आपको एक दो चीज़ यहाँ भर के दिखाता हूँ। देखिए जैसे आप पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, अपना एड्रेस, जो आपको ठीक ठीक अपना एड्रेस, यहाँ पर अपना ईमेल आईडी लिखिएगा, ठीक है। उसके नीचे अपना फ़ोन नंबर, उसके नीचे डेट ऑफ बर्थ, आप मैरिटल स्टेटस जो भी है, मैरिड है या अनमैरिड, या आपको देखिए इंग्लिश और हिंदी जो भी आपको लैंग्वेज जानकारी है आपको वो यहाँ पर ज़रूर लिखिएगा। और उसके बाद इसको सेव कर दीजिएगा, ठीक है। सेव करते ही देखिए सेव सक्सेसफुली लिखा हुआ आएगा। उसके बाद आप नीचे जाएंगे, अब सेकंड ऑप्शन आपका यहाँ पर दिखेगा आपको, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। अब ऐसे ही एक एक करके, अब देखिए जैसे एकेडमिक में क्या है, आपने क्या क्या पढ़ाई करी है वो सारी डिटेल आप यहाँ पर डाल लीजिएगा। क्वालिफिकेशन वन में क्या करा है आपने, क्वालिफिकेशन टू में आपने क्या किया है, इसी तरह से आप सारी चीज़ें भर लीजिएगा। फिर उसके बाद सेव पर क्लिक आपको करना है। फिर उसके बाद तीसरा ऑप्शन आपको दिखेगा वर्क एक्सपीरियंस का, इसको आप क्लिक कीजिए। और वर्क एक्सपीरियंस में जो भी आपने एक्सपीरियंस आपके पास है, जहाँ भी आपने काम किया है उसका, या कंपनी का नाम, या किस पद पे आपने काम करा है, डेजिग्नेशन यहाँ लिखिए, कब से कब तक काम किया है, ये सब आपको भरना है, ठीक है। क्या रोल था आपका, फिर आप सेव कर दीजिए। उसके बाद जो जो चीज़ें आपने यहाँ पर करी हैं आप यहाँ पर भर दीजिएगा ठीक ठीक। जैसे आप यहाँ पर भर देंगे उसके बाद नीचे आपको देखिए ऑप्शन दिखेगा फ़ोटो एंड सिग्नेचर का, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर जो है वो अपलोड करना पड़ेगा। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कीजिए, अपने फ़ोन में आप फ़ोटो खींच के रखिए, अपनी पासपोर्ट साइज़ जो भी फ़ोटो सेव करके रखिए। और यहाँ चूज़ फाइल पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ को यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करके अपने फ़ोन में से फ़ोटो अपलोड कर दीजिएगा, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो। और उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको देखिए ये ऑप्शन दिखेगा कि अपना साइन जो है वो यहाँ पर आपको ओपन करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे, देखिए जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक साइन पैड खुल जाएगा। यहाँ पर आप अपना साइन कर सकते हैं, जो भी आपका साइन है यहाँ साइन करके आप यहाँ सबमिट साइन पर क्लिक कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, जैसे आप यहाँ पर सबमिट साइन पर क्लिक कर देंगे उसके बाद उसके बाद क्या होगा, सबसे नीचे आप जाएंगे तो आप यहाँ पर जनरेट Resume यहाँ पर क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे आपका Resume जो है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से बनाकर आपके पास दिया जाएगा। आप यहाँ यहाँ पर आपको दो ऑप्शन पूछे जाएंगे, क्या आप फ्रेशर का Resume चाहते हैं या आप एक्सपीरियंस वाला। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस वाले पे कीजिएगा, अगर आप फ्रेशर हैं तो आप फ्रेशर वाले पे कीजिएगा। ठीक है, मैंने फ्रेशर पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर आपको चार देखिए ऑप्शन देखिए कितने सारे हैं, नीचे भी आप देख सकते हैं। जिस तरीके में भी आपको अपना Resume चाहिए आप वहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पर सिंपल तरीके वाले पे इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। जैसे मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मैंने देखिए सारी चीज़ें नहीं भरी थी, इसलिए यहाँ पर मुझे लिखवाया है कि आपकी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मिसिंग है, उसको आप अपनी प्रोफाइल में ऐड कीजिए। तो यहाँ पर आप एडिट कर सकते हैं अगर ऐसा कुछ है, नहीं तो अगर आप ठीक ठीक भरेंगे तो सारी चीज़ें आपको बता दी जाएगी। देखिए आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं सारी चीज़ें मेरी नीचे Resume तैयार हो चुका है। ठीक है, तो इस तरह से आप बहुत ही इफेक्टिव जो है अपना बायोडाटा Resume तैयार कर सकते हैं। और देखिए बायोडाटा और Resume का बहुत ही बड़ा काम होता है, बहुत ही बड़ा रोल होता है आपको एक अच्छी Job दिलाने में। तो दोस्तों हमारी यही कोशिश थी कि हम आपको एक ऐसी वीडियो बनाएं जो आपको कैरियर बनाने में आपका मदद करे। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए अपने भाइयों, अपने परिवार के साथ इसको शेयर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, या आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए दोस्तों, ताकि आपको हमारी नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।